हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं Kritika Pandey and welcome back to my YouTube channel. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि Tally Prime में आप अपनी कंपनी में पासवर्ड कैसे लगा सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आपका कोई भी डेटा आपका यूज ना कर सके, देख ना सके। तो कंपनी में कैसे पासवर्ड लगाते हैं, कैसे चेंज करते हैं, कैसे डिलीट करते हैं, इन सारी चीज़ों पे आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और अगर कोई भी चीज़ समझ ना आए तो आप हमें कॉमेंट करके जरूर बता दें। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर एक कंपनी क्रिएटेड है प्राइम वन के नाम से और इसमें अभी कोई भी पासवर्ड नहीं लगा हुआ है। ये मैं आपको दिखा देती हूँ, ये हमें कैसे पता चलेगा कि देखिए जब भी हम सेलेक्ट कंपनी पर जाते हैं तो आपके सिस्टम में जो कंपनीज होती हैं जिन पे पासवर्ड लगा होता है उन पे यहाँ पर नाम लिखने के बजाय वहां पर यहाँ पर कुछ स्टार स्टार से बने होते हैं और जिन पर पासवर्ड नहीं होता उन कंपनी का नाम लिखा हुआ होता है। तो इस पर अभी पासवर्ड नहीं, सबसे पहले इस पर हम पासवर्ड लगाना सीखेंगे। कंपनी में पासवर्ड लगाने के लिए आपको वापस कंपनी पर जाना है, ऑल्ट प्लस के प्रेस करके, या फिर आप डायरेक्टली भी जा सकते हो। और आपको यहाँ से एक लास्ट सेकेंड ऑप्शन मिलेगा Tally Vault के नाम से। Tally Vault पर जब आप क्लिक करोगे तो सबसे पहले वो कंपनी नेम पूछेगा कि किस पे आपको पासवर्ड लगाना है। तो हमने यहाँ पर एक ही कंपनी भी बना रखी है तो उसी कंपनी को हमारा मतलब चूज कर लेंगे। इसके बाद अब आपको यहाँ पर पासवर्ड देना है। पासवर्ड मैंने यहाँ पर जैसे फोर फाइव फोर फाइव एंटर कर दिया। अब आपको यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड करना है। आप कंफर्म पासवर्ड करोगे, इतना करते ही हमारी कंपनी में पासवर्ड लग जाएगा। लेकिन गाइस मैं आपको बता दूं कि जब आप इस पर पासवर्ड लगा दोगे तो आपके सिस्टम में एक नई कंपनी ये सेव हो जाएगी। मतलब जितनी बार आप इस पर पासवर्ड लगाओगे, हटाओगे, हर बार एक नई कंपनी क्रिएट हुआ करेगी और पुरानी वाली आपकी वैसी की वैसी ही रहेगी। ठीक है, मतलब अभी तक जो पासवर्ड नहीं लगा हुआ है वो अलग सेव होगी और ये पासवर्ड लग के ये दोबारा से सेव होगी। क्लियर है? तो इसे हम जैसे ही कंफर्म पासवर्ड पर एक्सेप्ट का ऑप्शन आएगा, फिर हम एंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिख के आएगा this will close all the open reports, voucher and masters without saving changes you might have made. Are you sure you want to set the Tally Vault password? जैसे हम इस पर एंटर करते हैं तो हमारी जितने भी इसमें सेटिंग्स अभी ओपन है, रिपोर्ट, वाउचर सब बंद हो जाएंगे और दोबारा से इसे हमें अपना लॉग इन करना पड़ेगा पासवर्ड डाल के। तो हम इसे एंटर करके और उसके बाद जैसे यस करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिख के आएगा do you want to create a copy of Prime one. अब देखिए वही चीज पूछ रहा है कि क्या आप जो आपकी पहले वाली कंपनी है क्या आप उसकी कॉपी क्रिएट करना चाहते हो। जैसे मैंने आपको बताया कि हर बार एक नई कंपनी क्रिएट हुआ करेगी। ये प्राइम वन के भी अपडेटेड वर्जन में जो हम 4.1 यूज कर रहे हैं इसमें ये ऑप्शन आया है कि आप उसकी कॉपी बना भी सकते हो और नहीं भी बना सकते हो। अदरवाइज पहले ऐसा होता था कि जब भी आप कभी Tally में कोई भी पासवर्ड लगाते थे, चाहे ERP9 की बात हो, तो हमेशा उसकी एक नई फाइल सेव हो जाया करती थी। तो इसमें क्या है कि आप जिस पे पासवर्ड लगाना चाहते हो, क्या आप सेम इसी कंपनी पे पासवर्ड लगाना चाहते हो या फिर पासवर्ड लगा के आप उसकी एक कॉपी तैयार करना चाहते हो। तो हम बोलेंगे कि हाँ, हम उसकी एक कॉपी तैयार करना चाहते हैं। हम आपको दूसरी तर, दोनों तरीके से दिखा देते हैं। जैसे तो आप देखोगे कि यहाँ पर एक नई कंपनी हमारी क्रिएट हो जाएगी। एंटर करोगे, अब आपको इस पे पासवर्ड लगाना पड़ेगा। हमने अपना वही पासवर्ड जो लगाया उसे मैं।
जैसे एंटर करेंगे हमारी कंपनी ओपन हो चुकी है। अब हम जाएँगे सेलेक्ट कंपनी में ऑल्ट प्लस एफ थ्री प्रेस करके, ठीक है। तो हम यहाँ से देखना जैसे ही सेलेक्ट कंपनी पर जाते हैं तो आप देखोगे कि हमें यहाँ से हमारी जो कंपनी है जो पहले प्राइम वन के नाम से थी वो अभी भी वैसे उस पर पासवर्ड नहीं है, और साथ ही साथ हमारी वन ट्रिपल जीरो टू के नाम से एक और कंपनी सेव हो गई जिसमें कि पासवर्ड लगा हुआ है। जब भी आप प्राइम वन ओपन कभी भी ये पासवर्ड नहीं मांगेगा, ठीक है। पर जब भी हम देखेंगे कि जब भी हम यहाँ से ये वाली कंपनी अपनी ओपन क्या करेंगे पासवर्ड वाली, तो हमेशा इस पे पासवर्ड मांगा करेगा। अभी ऑलरेडी हमारी ओपन है इसलिए पासवर्ड नहीं मांग रहा है। तो इस तरीके से आप पासवर्ड लगा सकते हो। अब अगर आपको पासवर्ड चेंज करना हो तो आप चेंज भी कर सकते हो। इसके लिए आप वापस से Tally Vault पर जाओ और इसके बाद अपनी प्राइम वन यहीं से अपनी आप चूज कर लीजिए। ओल्ड पासवर्ड आपको यहाँ से अपना डालना है four five four five, new password मैंने डाल दिया वन टू थ्री फोर। एंटर करेंगे, कंफर्म करेंगे वन टू थ्री फोर। तो अब आप देखेंगे कि एक नई कंपनी क्रिएट हो चुकी है वापस से वन ट्रिपल जीरो थ्री के नाम से। पासवर्ड एंटर करेंगे हम one two three four, one two three four और वन टू थ्री फोर करेंगे तो आप देखेंगे कि हमारी कंपनी ओपन हो जाएगी। और जब हम अ, देखेंगे अपनी तीनों कंपनीज को तो आपको अब यहाँ से तीन कंपनी टोटल देखने को मिलेंगी। कितनी मिलेंगी? तीन। एक प्राइम वन के नाम से जिसमें पासवर्ड नहीं था, एक प्राइम टू के नाम से जिसका पासवर्ड फोर फाइव फोर फाइव था, और एक वन ट्रिपल जीरो थ्री के नाम से, सॉरी वन फोर टाइम थ्री के नाम से जिसका आपका जो पासवर्ड है वो है वन टू थ्री फोर। तो हमारी तीन कंपनीज अब यहाँ पर क्रिएट हो चुकी हैं जो कि अलग-अलग हैं। अब अगली बार हम सीखेंगे अब अभी कि पासवर्ड हटाएँ कैसे, और इस बार हम उसकी एक नई कॉपी नहीं तैयार करेंगे। तो पासवर्ड हटाने के लिए आपको वापस से जाना है Tally Vault पे ही, ठीक है। और Tally Vault पर जब आप जाएँगे तो आपको यहाँ से अपनी कंपनी चूज करनी है, किसका आप पासवर्ड हटाना चाहते हो, वन, वन ट्रिपल जीरो टू की, तो हम वन और ट्रिपल जीरो नहीं, सॉरी फोर, फोर टाइम जीरो टू के जो हमारी कंपनी है उसका हम पासवर्ड हटाना चाहते हैं। एंटर करेंगे, ओल्ड पासवर्ड पहले हम डाल देंगे वन टू थ्री फोर, सॉरी इसका हमारा पासवर्ड क्या था फोर फाइव फोर फाइव, क्योंकि वन टू थ्री फोर था हमारा थ्री वाली का। ओल्ड पासवर्ड इसका हम डालेंगे, न्यू पासवर्ड में हम कुछ भी नहीं डालेंगे, हम जैसे हम कुछ भी बिना डाले एंटर करेंगे तो इससे हमारा पासवर्ड हट जाएगा और लिख के आएगा making the password blank will remove the encryption for your company data from वापस से, और इसे हम यहाँ से एंटर करते हुए सेव करेंगे। पासवर्ड को देख लीजिए आप एक बार, आपका हम सेव कर देंगे। करेंगे आप देखोगे कि अभी पूछ रहा है कि आप क्या एक नई कॉपी बनाना चाहते हो, तो हम कहेंगे कि हम नई कॉपी बनाना चाहते हैं। और इस बार हम देखेंगे कि हमारे पास अभी तक अब तीन ही कंपनी होगी, चौथी कंपनी हमारी नहीं तैयार हुई होगी। और हमारा जो वो एक जो कंपनी थी वन फोर टाइम जीरो टू के नाम से जिस पे पासवर्ड लगा हुआ था उसका पासवर्ड अब हट चुका है। जब भी इसे हम यहाँ से ओपन किया करेंगे तो कभी भी पासवर्ड नहीं मांगेगा। इस तरीके से आप कंपनी में पासवर्ड लगा सकते हो, चेंज कर सकते हो और डिलीट कर सकते हो। आई होप आप लोग को वीडियो जरूर पसंद आई होगी। कोई भी डाउट रह जाए आप हमें कमेंट करके जरूर पूछ लें। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे हम लोग नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Will see you soon.